जाहिंत हलो डियर स्टुडेंट्स पैरेंट्स और वो सभी लोग जो आज मुझे सुन रहे हैं और जिनका वाब है इन्हें आप फॉर्सेज या मर्चन ने भी यह आफ फाइल देख रहे हैं कि इसमें वो तमाम पर्चे जो अभी कि एंडिये का रिजेंट आये टेस्ट का चुसत्रा अप्रैल तो जारी किसमें एंडिये का एक्जाम होते एंडिये 1st 2021 उसका जो रिजेट आया है उसमें दून डिफ्रेंस अकेडिम ने एक बार फिर से दिहास आ जाया है कि एक बार फिर वो मुकाम हसिल किया है जो पिछले 16 वर्षों से दून डिफ्रेंस अकेडमी जिसके लिए जाने जाती है कि मैं सबसे पहले कि इन तमाम बच्चों को जिनकी संख्या बहुत बढ़ी है आपकी सोच सबकी सोच से बहुत बढ़ी है कि को कि इस पोवचे बढ़ी पिद्दूर बढ़ां टोगी है जो क्वाय की उन सब को मैं अपनी तरफ से मुबारख बार देना चाहता हूं सत्वरिक ओंच्वर्ट को मुबार बार डेना चाहता हूं यद्म कांग्रुझिलेशन बढ़ना चाहता हूं आपकी सफल्ता के लि कि आज मैं कुछ चीजे जरूर कहूंगा मैं बहुत दिनों से सोच रहा था आपको बताऊंगा तो मैंने मन में यह सोचा कि क्यों ना एंडी के जो एक्जाम का रिटर्न टैस्स का रिजिन टाएगा एर फोर्स का जो अभी मेरी प्लिस्ट आएगी उसके बाद होगा आपको मै बोलू विद प्रूफ बोलू तो जाव बहतर रहेगा मैं कहीं टाइम से आप लोगों को कहता आया हूं समझाता आया हूं वाइस दिट्रेंट बेविन हार्ट वर्क और स्वार्ट वर्क है वाट इस तेसे क्लासीज और स्प्रक्षक by घ्रेंट क्लासिज फरक क्या पर उसके स्कूंज Marlee क्या है तो से आप क्या हासिए अक दोनों में आपको बहुत क्था Su और रिजन्ट आपके सामने हैं आफ्लाइन क्लासिस का यह जो आज अभूट पूर सपलता दून डिफेस अकेंडमी के स्टुडेंट ने आज प्राफ्त की है यह पहली बार नहीं है कि पिछले 16 यह से लगातार होता रहा है लेकिन इस वर्ष इस बार कर जो रिजन्ट है वो स इस्पेसली 11-12 के बच्चों के लिए आपके लिए जिनकी ना 11 की ना 12 की पढ़ाई ठीक से हुई थी ना कोई और कॉंपुटेशन की पढ़ाई ठीक से हुई थी और एक छोटी सी विंडो में मिली थी जब आफ्लाइन क्लासिस हमारे हां स्टार्ट हुई थी उस दोरान सब्सक्राइब यूनिक है और आप लोगी महनत उसको प्रूफ किया है इतने सारे जो बच्चे क्वालिफाई किये हैं उसने मेरा हमेशा से मानना है और आगे भी मेरा यह मानना है कि अगर आपको रिजेट ओरेंटेट कोचिंग करनी है तो आपको आफ लाइन कोचिंग की परपरेशन कर चुकी है जिनका बेस अर्डी बन चुका है ऐसे लोग तो फिर भी कहीं ओनलाइन की तरफ देख सकते हैं लेकिन जो बिल्कुल फ्रेशर है जो पहली बार कॉम्पेटिशन दे रहे हैं गल्ती से भी आप लोग फिर से कह रहा हूं ओनलाइन के चक्कर में मत प तूलिफे की है उनका पहलाचे य आफ लाइन के रहा हूं किक तीक्र के लिए ईयोटिूब वालेगिंज learnt और को इैसा मेरे कोई क्या इश्ड अपनलय महत्म होगी मैंस पेचली उन बच्चों को कह रहा हूं जो बhrमीत होते हैं उन भर्बन्स को कह रहा हूं जो बंद टाउ 11 12 के बाद 12 के बाद इस्पेशली अगर आप एंडी आर्मी नेवी एर फोर्स मर्चन नेवी इन जगे एक्चुल में क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपको एक साल चाहिए कहीं भी करें करने ही पड़ेगी अगर आपको सक्सेश चाहिए तो उसका प्रमाड यह है उसका शाक्षय है इतनी बड़ी संख्या में आज यहां से बच्चे क्वालिफाई की हैं और आप देखना आपके गाउं में आपके शैरों में आपके सीटी में कस्भों में आपको मिल जाएंगे आ आने वाले बैचिस के लिए जो हमारा 12 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है जिस संख्या में आफ लाइन के लिए इंट्रस्टेट हैं और रेजिस्ट्रेशन करा रहे हैं मैं आचमबित हूं अचमबित जरूर हूं लेकिन खुश भी हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चों को सब्सक्राइब कर दो दो है कि आप जो प्रश्चि चुन रहे हैं नहीं हो पा रहे हैं आप देख रहे हो कितने सीधे से नहीं है कि निमाग कर शारिक जो है इस्पेशली आई-साइट भी को रही है मोबाईल पे कुछ पिलावा है पढ़ कुछ रहे हैं कॉंसेंट्रेशन नहीं बनता ओफ-लाइन क्लासेज में यह बात बिल्कुल फैक्ट है हाँ एक लेवल पे अगर ग्राइजुशन बच्चा कर चुका है थोड़ा सीनियर बच्चा है बीस-बाइस साल का है तो एक उसमें तोली मैचुर्टी होती है वह उसके लिए तो फिर भी चलो ओनलाइन ठीक है लेकिन वाद ओनलाइन क्लास में जाना डिपेंडेन ओना उनलाइन क्लास में मैं यह नहीं कहरा जाना अगर आपके पास ताइम है और आफ-लाइन कलासिस के लावा तो आपको अच्छा टीचर ल मैं फिर से गहरा हो आपको कहीं भी कोई भी आप YouTube चैनल उठाकर देख लो आदे से ज्यादा उसमें जब पढ़ा होती है जो भी होता है तो अपनी तारिफे शायरी गाने बाने बच्चों को इनके व्यूस बढ़े उनके सब्सक्रिप्शन बढ़े और गलत नहीं हो और अपना पढ़ाई के साथ साथ इन चीजों में पैस देरेंगी पोशिश करेंगे क्यों वो चाहेंगे कि उनके सब्सक्रिप्शन बढ़े है इसमें कोई गलत बात नहीं है लेकिन इससे होगा क्या उनका तो एक टार्गेट पूरा हो जाएगा लेकिन अगर आप जो आप एं आपका जो भीस्रे आपका तो वो टाइन ख्रॉब हो गया न एक कि आप एक लिए उन लाइन क्लास के उसके बडियमें अगर आप शाल में भसके ऐ तो आप जानए देख सकते हैं पढ़ सकते हैं कोई बुराई नहीं नहीं है लेकिन डिपेंडेन्ट फुली मत हो हूं 100% डिपेंडेन्ट मत हो आप आप और लाइन ग्रासीज में आपको पर आपको वान टू बेस पर नहीं होगा अगर आपको अपने डाउट क्लीए करने आपको एक अच्छा मेथर्ड भी नहीं है भर्मित ना हो बाकी फिर से इन तमाम बच्चों को जो एक बहुत बड़ी संक्या में क्वालिफाई किये हैं फिर से मुबारक बात देता हूं और इनके लिए आप सब के लिए बच्चों आप डून डिफेंस अकेडमी में 19 जुलाई से आप उमेश गु आपको फेकल्टी एंटरुब की मालूमी है ग्रूप कैप्टेन डीके तनवर सर हमारे कैप्टेन हरी ज्यानी सर हमारे विपेटिन सर हमारे उमेश बुनियाल सर हमारे जो इक्स्पीरेंस है वह आपको पर्प्रेशन कराएंगे फिरी ऑफ कॉस्ट जो हैं डीडिके तरिक से तो उसके लिए तल से हमारे यहां कुछ रिविजन क्लासे शुरूरे यूटूब चैनल पे वो फूर टाइमिंग है हम आपको एक बार बारा तारिक तक रिविजन करा देंगे और उसके साथ एक सूपर सेवन टैस्ट श्रीस हम फिर से करने वाले हैं जो आपकी एक हंडेड परसंट मालूम है कितने यूसफुल हैं यह सारी जो हम चीज़ें यहां पर करते हैं बाकि आप आज ही है अकैडमी ओपन हो चुकी है राइस्टेशन अलड़ी चल रहे हैं अडमिशन अलड़ी चल रहे हैं लिमिटेट सीट से मैं आपको तहीं बार क्या चुका हू है उसमें सारी डिटेल आगपर उसको जोड़ देख लेना कुछी सीट बची हैं यहां पर कोई जान का रही कोई भी डाउट आप हमारे डिस्कूप्शन बोक्स में नंबर दिये हैं वैबसाइड लिंक है अमने शोशल मीडिया के पेजिसेंश में आप देख सकते हैं कभी मैं किसी के लिए कोई बुरा नहीं कह रहा हूं ना मेरे कोई इसा इंटेंशन है मैं डिफेंस रेटायर डेवेजर आदमी हूं कहीं लोग मेरे बारे में कुछ उल्टा सिधा बोलते हैं अभी आप देखना कमर्स में कुछ लोग उल्टा सिधा डाल देंगे चिंता नहीं कर कराना उसके लिए मैंने कहीं बार आपको अभा गया है कहीं भी एक रुपी आपको जमा नहीं कराना है कुछ कोई बंड़ा इतने फीज जमा करा दो किसी कहां कर देंगे यह वह जब तक आप परसनली नाए चालो मेरे हां अगर मेरे हां भी कोई आपको कह रहा है कि फीज ज सब्सक्राइब और उसको उनको तयार करेंगे और मुझे उमीद है कि एंडिया में एक बार फिर से दून डेफेंस अकेडमी के बहुत सारे बच्चे होंगे जो मैं पी योपी में जाओंगा हर साल में पी योपी में जाता हूं पिछले दो बार नीजे आपाया विपस ओव जल्दी से जल्दी वापिस आज है आपके क्लासे शुरू हो रही हैं वंस अगें थैंक यू वेरी मच्च एंड जाएंगा